नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे और मैं भी बहुत अच्छा हूँ। तो चलो कंटिन्यू करते हैं यार अपने E-commerce के स्टडी को, और हम हैं अभी पेज नंबर फाइव पे। क्या है हमारा टॉपिक आज? E commerce business models, key elements of a business model and categories. यार ये E-commerce business मॉडल क्या है, ये बिजनेस मॉडल किस तरीके से होता है? मान लो मेरा बिजनेस है, मैं क्या करूँगा, या तो मैं डायरेक्ट कंपनीज को सप्लाई करूँ तो ये हो जाएगा बी टू बी, मतलब बिजनेस टू बिजनेस, ठीक है। या एक ये हो जाएगा कि भाई बिजनेस से कस्टमर तक चलते हैं, बी टू सी हो जाएगा। अब ऐसे ही C to B, C to C और बी टू जी, तो हमें ये सारे मॉडल्स देखने पड़ेंगे, ठीक है। Electronic commerce business model has been divided into four distinct category. अब देखो चार में डिवाइड कर दिया इन्होंने, B to B, B to C, C to B, C to C और बी टू जी। तो अब देखो बी टू बी का क्या है, company can conveniently and quickly check their suppliers inventory और मेक इंस्टेंट परचेजिंग। यहाँ पे कंपनी परचेज कर रही है, कंपनी परचेज कर रही है। अगर मान लो मेरा बिजनेस है, मैं कुछ सामान बेच रहा हूँ, तो मेरे से जो परचेज करने वाला बंदा आ रहा है वो कंपनी है, तो इसे बोलेंगे बी टू बी, मतलब मेरा भी बिजनेस है उसका भी बिजनेस है। फिर वो आगे या तो सप्लायर रिटेलर्स को देता होगा या वो डायरेक्टली कस्टमर को देता होगा, ठीक है। आगे चलते हैं बी टू सी। अब देखो क्या है, B to C is selling of goods and services to a customer and the transaction take place through internet. एक तो मैं अब अपना बिजनेस है, तुम्हारा बिजनेस है, तुम डायरेक्ट कस्टमर को दे रहे हो। मान लो कि तुम एक अमेजन पे सप्लायर हो, तुम्हारे पास ऑर्डर आ गया मिस्टर राम का, तो तुम मिस्टर राम को इंटरनेट के माध्यम से तुम्हारे पास ऑर्डर आया है, इंटरनेट को यूज़ करते हुए तुम उसको दे रहे हो, अपनी डिलीवरी ऑफ गुड्स कर रहे हो, तो इसे हम बोलेंगे बी टू सी, ठीक है। बी टू सी समझ में आ गया। तो ये प्रोडक्ट और services directly to consumers, directly आप कस्टमर को दे रहे हो। Now C to B also called supply chain management, इसको क्या बोलते हैं? Supply chain management. अभी सप्लाई चेन मैनेजमेंट क्या है? देखो सप्लाई चेन मैनेजमेंट का एक पूरी एक सीरीज चलती है कि हमने मटेरियल परचेज किया, फिर उसको प्रोसेस किया, फिर प्रोसेस करने के बाद बना दिया, मतलब सप्लायर ने गुड्स दे दिया, मैन्युफैक्चरर के पास आ गया, मैन्युफैक्चरर उसको गुड्स बनाएगा, नया प्रोडक्ट बनाएगा, फिर वो देगा किसको? होलसेलर को। होलसेलर किसको देगा? रिटेलर को। रिटेलर किसको देगा? कस्टमर को। तो ये पूरी की पूरी जो चेन है उसको बोलते हैं सप्लाई चेन।
इस सप्लाई चेन में ये सी टू बी आ जाता है। देखो क्या है, also called supply chain management और डिमांड कलेक्शन मॉडल, या तो इसको डिमांड कलेक्शन मॉडल बोलते हैं कि कस्टमर ने, कस्टमर ने अपना डिमांड दिया, डिमांड जनरेट किया, उसको देखते हुए बिजनेस ने डिसाइड किया कि भाई हमें ये बनाना है या ये सप्लाई करना है मार्केट में। तो देखो यहाँ पे लिखा है ना जनरेटिंग डिमांड। अब बताओ डिमांड कौन जनरेट करेगा यार, मेरा और तुम्हारा बिजनेस है, अपने को माल बेचना है, अपने को प्रोडक्ट बेचना है, तो कौन डिमांड जनरेट करेगा? कस्टमर। तो जब कस्टमर के डिमांड को देखते हुए बिजनेस काम करे या बिजनेस किसी चीज़ की प्रोडक्शन करे तो बोलते हैं इसको सी टू बी। कस्टमर ने डिमांड दिया, मार्केट में डिमांड आ गई है किसी चीज़ की, जैसे ठंडी है तो ठंडी में ठंडी के कपड़ों का डिमांड बढ़ जाता है, तो हर बिजनेसमैन को पता चल जाता है, तो ये सी टू बी है, ठीक है ना। तो मैंने जैसा अभी सप्लाई चेन मैनेजमेंट बताया ना कि पूरी चेन है कि भाई सप्लायर मैन्युफैक्चरर को देगा, मैन्युफैक्चरर प्रोडक्ट बना के होलसेलर को, होलसेलर अपने रिटेलर को, फिर रिटेलर आगे कस्टमर को देगा। तो उसमें देखो कस्टमर से अगर हम, कस्टमर ने डिमांड जनरेट किया और बिजनेस ने फिर सप्लाई किया, तो इसको बोलते हैं सी टू बी। आगे चलते हैं, तो यहाँ पे देखो the website collect the demand bids. Website क्या करता है, अमेजन, फ्लिपकार्ट, ये सब क्या करते हैं, डिमांड लेते हैं and then offer the bids to participating seller. और फिर वो सेलर को बताते हैं कि भाई इतने इतने डिमांड्स आ रहे हैं, तुम ये भी प्रोडक्ट बेचो, ये प्राइस रखो, प्राइस भी एडवाइस करते हैं वो लोग। Now C to C, customer to customer, देखो consumer to buy and sell from each other through a quotation. अब यहाँ पे एक कोटेशन प्राइस आ जाती है। कोटेशन क्या है कि ये प्रोडक्ट की बोली लग रही है, तुम अपना कोटेशन दो। तो e commerce allow unknown contrasted parties to sell goods and services to another. मतलब यहाँ पे कई बार रीसेलर्स भी आ जाते हैं, तुम्हारा एक गुड्स परचेज किया किसी बंदे ने और फिर वो भी बेचना चाहता है उसको आगे, तो इसको सी टू सी बोलेंगे। कंज्यूमर ही बेच रहा है, कंज्यूमर ही बेच रहा है, मतलब कंज्यूमर ही खरीद रहा है और कंज्यूमर ही बेच रहा है, ठीक है, इसको हम सी टू सी। तो ये सारे मॉडल्स थे, B to B, B to C, C to B और सी टू सी। एक बार प्लेन रीडिंग करोगे समझ में आ जाएगा। Now mechanism dynamics of world wide web and internet evolution and features. देखो जब इंटरनेट की शुरुआत हुई तो ये वर्ल्ड वाइड वेब ये टेक्निक से ही शुरुआत हुई। तो 1990 की बात चल रही है, जब डब्लू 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 कोई भी वेबसाइट आप देखोगे तो डब्लू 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 डॉट करके शुरू होता है, तो वर्ल्ड वाइड वेब यहाँ से शुरू हुआ, ठीक है। और पीसी इस तरीके से पीसी का ग्रोथ बढ़ा मार्केट में, लोगों ने कंप्यूटर यूज़ करना शुरू किया। जैसे डब्लू डब्लू नेटवर्क आगे बढ़ा, उसका एक्सपेंशन हुआ, तो फिर E-commerce के सॉफ्टवेयर बने। E-commerce सॉफ्टवेयर बने तो उसका इस्तेमाल बढ़ने बढ़ने लग गया, कंपटीशन बढ़ गया मार्केट में, और नए से नए स्टार्टअप्स आ गए जो इंटरनेट का यूज़ करते हुए इसको कॉमर्शलाइजेशन पे लेके गए। मीशो, फ्लिपकार्ट, अमेजन, ओला, उबर और भी जितनी भी चीज़ें, ये सब क्या है? ये सब कंपटीशन में ही तो आ गए। स्विगी, जोमेटो, हर एक फील्ड में अलग अलग, यहाँ तक कि अब तो एजुकेशन भी आ गई है, अपने ऑनलाइन टीचर्स अपने ऐप बना रहे हैं। तो यहाँ से डेवलपमेंट हुई और उसके बाद फिर जब इंटरनेट घर घर तक पहुँचा तो क्या हाल हुआ है, तो आप देख ही सकते हो, जब हर एक के हाथ में मोबाइल है, हर एक के हाथ में इंटरनेट है, तो चीज़ें आसानी से पहुँच रही है कंज्यूमर तक, कस्टमर तक। तो E-commerce के पॉइंट ऑफ व्यू से तो ये तो बहुत अच्छा है, हर किसी के हाथ में मोबाइल है, हर कोई बंदा नेट चला रहा है, बस थोड़ी सी चीज़ें सीखेगा और ऑर्डर कर लेगा। या फिर आप बिजनेस करना चाहते हो, आपके घर में लैपटॉप तो होता ही है, लैपटॉप या कंप्यूटर जनरली लोग आजकल रखते ही हैं, इंटरनेट रखते ही हैं, हम्म, बिजनेस शुरू कर सकते हैं। अब चलते हैं फ्रेमवर्क ऑफ E-commerce. अब E-commerce का क्या फ्रेमवर्क है, क्या ढांचा है, कैसे बिजनेस किया जाता है। तो e commerce is not just having a website. E commerce मतलब सिर्फ एक वेबसाइट का होना नहीं है, but e commerce is more than that, इससे ज़्यादा भी है E-commerce में। अब क्या है देखो, common business service infrastructure, security, authentication, electronic payment, directory और क्या, ये क्या है भाई? ऐसा नहीं है कि सिर्फ वेबसाइट बना ली और अपना बिजनेस शुरू हो जाएगा। एक बात बताओ, कितना सिक्योर होता है जब हम किसी को अमेजन से कोई ऑर्डर करते हैं और अपन पेमेंट कर देते हैं यूपीआई यूज़ करके या कुछ भी, तो हम कितने इंश्योर होते हैं कि यार पेमेंट ना सही जगह ही गई है, और अगर हमने कुछ प्रोडक्ट रिटर्न कर दिया तो वापस आ जाएगा। तो इसका मतलब सिर्फ वेबसाइट डेवलप करना, वेबसाइट बनाना कोई बड़ी बात नहीं है। वो ऑथेंटिकेटेड हो, वो भरोसे के लायक हो, उस पर जो कंज्यूमर जाए, कस्टमर जाए, तो उसको भरोसा हो कि यार यहाँ पैसा डूबेगा नहीं। तो वो तभी होगा ना जब वो सिक्योर्ड रहेगा, ऑथेंटिकेट रहेगा, इलेक्ट्रॉनिकली पेमेंट के लिए अलाउ करेगा। पहले लोग भाई सब कैश ऑन डिलीवरी ही लेते थे ज़्यादातर, कि भाई पहले हम गुड्स ले लेंगे, अपना सामान ले लेंगे, फिर कैश देंगे। लेकिन अब धीरे धीरे डिजिटल पेमेंट बढ़ रहा है, तो हम क्या करते हैं, हम छोटी छोटी दुकानों पे भी जाते हैं तो फ़ोन पे, गूगल पे, पेटीएम कर देते हैं। तो ये सब क्यों कर पा रहे हैं? क्योंकि हमें भरोसा है इन सब चीज़ों पे कि हाँ, हम सिक्योर्ड है ट्रांजैक्शन, इलेक्ट्रॉनिक पेमेंट पेमेंट ये सब प्रोवाइड करा रहे हैं। The messaging and information distribution, भाई आप किसी के वेबसाइट पे गए, रिव्यू, हमें कोई गलत प्रोडक्ट मिल जाता है तो हम रिव्यू भी तो देते हैं, तो वो ऑप्शन तो रहेगा तभी तो मैसेजिंग या इन्फॉर्मेशन कोई हमें चाहिए, अपना फीडबैक देना है तो हम दे सकते हैं। मल्टीमीडिया कंटेंट और नेटवर्क पब्लिशिंग इंफ्रास्ट्रक्चर, भाई वेबसाइट में ऐसे भी तो हो कि वीडियो देखना हो किसी को, किसी प्रोडक्ट का फोटो देखनी हो तो कैसे करेगा यार वो, जब मल्टीमीडिया कंटेंट ही नहीं होगा उसके वेबसाइट पर। तो सिर्फ वेबसाइट डेवलप करना कोई बड़ी बात नहीं है, आप भी कर सकते हो, मैं भी कर सकता हूँ। कई सारे ऐसे वो आ गए हैं, क्या कहते हैं, वेबसाइट्स, जहाँ पे आप बस अपना रजिस्ट्रेशन लो, रजिस्ट्रेशन करो और वेबसाइट बना लो।
लेकिन भाई साहब उसको सिक्योर्ड कैसे करना है, कैसे मैसेजिंग के लिए ऑप्शन देना है, कैसे अपने कंटेंट को वहाँ पे पब्लिश करना है, ये सब तो सीखना पड़ेगा, करना पड़ेगा। The information super highway infrastructure, telecom, cable TV, wireless internet, इस सबसे ज़रूरी है, यही सबसे तो इंटरनेट आएगा, इसी से तो बिजनेस हम करेंगे। अब लोग क्या करते हैं, वेबसाइट नहीं बनाते, इतना सब कौन माथा मतलब लगाए, अपना दिमाग लगाए, तो वो क्या करे, वो क्या करते हैं, वो सर्विसेज लेते हैं अमेजन का, फ्लिपकार्ट का, मीशो का, और भी अलग मिंत्रा का, कि भाई ये तो ऑलरेडी वेबसाइट बना चुके हैं, इतनी सारी चीज़ें डेवलप, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप कर लिया, हम बस जाएंगे अपने आप को रजिस्ट्रेशन कर लेंगे एज ए सप्लायर, ऑर्डर आने लग जाएंगे। लेकिन, लेकिन अगर आपको लॉन्ग टर्म में थोड़ा सा, क्योंकि ये लोग तो कमीशन भी लेते हैं, कमीशन से बचना है, ज़्यादा प्रॉफिट मार्जिन रखना है, तो फिर आपको अपना वेबसाइट बनाना होगा। देखो आजकल E-COMMERCE में जाने के लिए या E-COMMERCE पे बिजनेस करने के लिए अपना वेबसाइट होना तो बहुत ही ज़रूरी है। एक सेकेंड, है ना, तो बिना वेबसाइट के तो आप कुछ कर नहीं सकते। चलो जी, I hope कि आपको समझ में आ रहा होगा। मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि कुछ अगर क्लियर नहीं है या कुछ कॉन्सेप्ट रह गया तो, ठीक है। अब चलते हैं public policy, legal and privacy issues, technical standards for electronic documents, multimedia, वही सारी चीज़ें यार कि अगर कोई किसी वेबसाइट पे जा रहे हो आप और वहाँ पे अगर कितनी सारी चीज़ें इलेक्ट्रॉनिकली डॉक्यूमेंट्स हैं, कोई टर्म्स एंड कंडीशन की फाइल डाउनलोड कर लेते हो, कोई पिक्चर्स देखते हो, या फिर कोई हम अपनी इन्फॉर्मेशन वहाँ शेयर करते हैं, तो प्राइवेसी तो रहेगा ना। ऐसा तो नहीं ना कि भाई कस्टमर के डाटा को वो सेल कर रहे हैं इस तरीके से। तो पब्लिक पॉलिसी क्या है, प्राइवेसी इश्यूज़ क्या है, ये सारे भी जानने होंगे। तो electronic commerce such as home banking, online shopping, हम इंटरनेट बैंकिंग कर रहे हैं भाई साहब, अपन इतना श्योर रहते हैं कि यार हाँ अपना ईमेल आए, अभी जो हम आईडी पासवर्ड डाल रहे हैं ना इंटरनेट बैंकिंग में, कोई और नहीं देख रहा होगा, किसी और के पास इन्फॉर्मेशन नहीं चली जाएगी। तो ये कैसे, कैसे पॉसिबल, ये सब E-COMMERCE का ही तो पार्ट है। तो मान के चलते हैं कि नहीं नहीं इन्होंने पब्लिक पॉलिसी, लीगल या प्राइवेसी इश्यूज़ को ध्यान में रखते हुए टेक्निकल स्टैंडर्ड्स को फॉलो किया होगा, जितने भी डॉक्यूमेंट्स वो दे रहे हैं वो सब सही दे रहे होंगे, मेरी जो इन्फॉर्मेशन है वो कॉन्फिडेंशियली रखेंगे अपने पास, ठीक है। तो होम बैंकिंग, ऑनलाइन शॉपिंग, अपना जब हम ऑनलाइन शॉपिंग करना होता है अमेजन पे अपना तुम, अ, बनाते हो, अपनी आईडी बनाते हो, ठीक है, साइन अप करते हो किसी एप्लीकेशन में, तो वहाँ पे अपना एड्रेस वेड्रेस सब डालना पड़ता है, तभी तो डिलीवरी करेंगे ना तुम्हारे एड्रेस पे।
तो वहाँ पे हम श्योर रहते हैं कि ये एड्रेस वेड्रेस किसी और से शेयर नहीं करेंगे। फाइंडिंग या फिर जॉब हम सर्च कर रहे थे नौकरी डॉट कॉम है, अपना सीवी बनाओ फिर वहाँ पे अपलोड करो, अपनी पूरी कुंडली लिख देते हो सीवी में, हम्म, रिज्यूमे में। तो क्या आप मानते हुए कि नौकरी डॉट कॉम इसका गलत इस्तेमाल नहीं करेगा और ये जो मेरा सीवी है या रिज्यूमे है वो किसी कंपनी को ही फॉरवर्ड करेगा जहाँ से मुझे जॉब ऑफर आएंगे। हम्म, ऐसे थोड़ी मेरे पड़ोसी को दे देगा वो। तो ये सब तभी पॉसिबल है जब वो पब्लिक पॉलिसी को फॉलो करेगा, डॉक्यूमेंट्स कॉन्फिडेंशियल रखेगा, प्राइवेसी को मेंटेन करके रखेगा, तभी वो चीज़ सफल भी है। ठीक है, finding a job E T C. To execute this application it is necessary to have supporting information organise. भैया ये सब तभी पॉसिबल है जब इसके रिगार्डिंग सपोर्टिंग इंफॉर्मेशन अवेलेबल हो हमारे पास, उसका ऑर्गेनाइजेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप हो कि कैसे ये ये सर्विस दे रहा है अपने कस्टमर को। नौकरी डॉट कॉम ने अपना इंफ्रास्ट्रक्चर बना रखा है, तुरंत कॉल कर सकते हैं उसको कोई भी इश्यूज हो। बैंकिंग, ऑनलाइन इंटरनेट बैंकिंग में इतने सारे सपोर्ट सर्विसेज हमें वो दे रहे हैं। तो आजकल E-COMMERCE हर चीज़ में आ गया है, हर चीज़ में। तो इसीलिए ये देखते हुए हमें हर जगह ध्यान में डालते हुए ध्यान रखना है इन सब चीज़ों का कि हमारे साथ फ्रॉड ना हो जाए। द, फिर ये देखते हैं electronic commerce application are supported by infrastructure. कोई भी एप्लीकेशन बनती है तो बिना इंफ्रास्ट्रक्चर के तो नहीं बनती। इंफ्रास्ट्रक्चर में क्या है? Infrastructure, the implementation is dependent on four major area. किसी भी एप्लीकेशन का जो इम्प्लीमेंटेशन है वो किस पे होता है? People, public policy, technical standards and protocol और अदर ऑर्गेनाइजेशन। भाई लोग उसमें जुड़े होते हैं, पॉलिसी बना रखी है, कॉन्फिडेंशियलिटी मेंटेन करेंगे, हमारे डाटा को शेयर नहीं करेंगे, ये सब श्योर होने के बाद हम मान के चलते हैं यार ये ठीक है। ठीक है ना। अभी आप देखना, कभी आप सिस्टम में, लैपटॉप में या फिर कंप्यूटर में कोई चीज़ ऐसा वेबसाइट सर्च करोगे या कोई डाउनलोड करोगे तो लिखा भी आ जाता है कि भाई ये जो है ना ऑथराइज्ड वेबसाइट से नहीं है, तो तुम्हें वो वार्निंग दे देता है। तो इस तरीके से उन्होंने इंफ्रास्ट्रक्चर बना रखा है ऐसा कि जो हम अपने यूजर्स को बचा लेंगे। Now the electronic commerce management coordinates the applications, infrastructure and pillars. It also include internet marketing and advertisement. अब है ही यही सारा। अब आप इंटरनेट मार्केटिंग और एडवर्टीजमेंट का एग्जांपल देख लो। पहले क्या होता था, बड़े बड़े होर्डिंग लगते थे रोड पे, सड़कों पे, है ना, मॉल्स और पे, अभी भी लगते हैं, वो ऑफलाइन है पूरा का पूरा एडवर्टीजमेंट का तरीका। लेकिन अब ऑनलाइन आप गूगल पे सर्च करो, जैसे कि गूगल पे आप सर्च करो मुझे चेयर चाहिए, ठीक है। अब जैसे आपने एक जगह चेयर किया ना, तो गूगल क्या है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी को यूज़ करता है, और आप किसी भी वेबसाइट पे जाओगे ना तो वहाँ पे बगल में पॉपअप दिखे दिखाएगा कि भाई तूने चेयर सर्च किया था, खरीद तो ले यार, कब खरीदेगा कब खरीदेगा, मतलब लाइक कि वो आपको हर तरफ पॉपअप दिखाने लग जाएगा यार इसने चेयर सर्च। वो क्या करेगा, आपकी उस इंफॉर्मेशन को बहुत सारे सप्लायर से शेयर कर देगा कि भाई देखो ये चेयर खरीदना चाहता है। यूट्यूब पे भी जाओगे तो चेयर्स वाले एडवर्टीजमेंट आएंगे, किसी वेबसाइट पे जाओगे वहाँ पे चेयर का पॉपअप आ जाएगा कि भाई इसको चेयर चाहिए।
ठीक है, तो ये सारा इंटरनेट मार्केटिंग और एडवर्टीजमेंट का पार्ट है। यूट्यूब पे एडवर्टीजमेंट रन रन्स होती हैं, चलती हैं, इंस्टाग्राम पे एडवर्टीजमेंट्स चलती हैं, है ना। इवन आप कोई वेब सीरीज़ आप देखते हो तो उसमें भी एडवर्टीजमेंट्स आती हैं। तो बहुत सारे तरीके हैं ये जहाँ पे टारगेट कस्टमर को, टारगेटेड कस्टमर को ये सारे एडवर्टीजमेंट्स दिखाए जाते हैं, जहाँ पे अच्छा खासा रेवेन्यू जनरेट होता है। ठीक है, चलते हैं design and launch of e commerce website. अब E-Commerce वेबसाइट का डिजाइन कैसा होना, कैसे लॉन्च करें, decisions regarding the selection of hardware और सॉफ्टवेयर। अब हमने सोच लिया सर अब ना हम खुद ही अपना E-Commerce वेबसाइट बनाएंगे, लाइक अमेजन, अमेजन को कम्पीट कर देंगे, फ्लिपकार्ट को हरा देंगे हम। हम्म? तो हम कैसे बनाएं? अब एक बात बताओ, आप अगर ऐसा वेबसाइट बना लेते हो जिसमें आप अच्छे से पेमेंट का ऑप्शन ही नहीं देते, या पेमेंट का आपने ऑप्शन दिया लेकिन सिर्फ कैश ऑन डिलीवरी दे रहे हो, बंदा ढूंढ रहा है यार इंटरनेट बैंकिंग पे जाके लॉगिन करके पेमेंट कर दूं, ख़त्म कहानी, मैं तो ऑफिस में रहूँगा, वो बंदा सामान लेके घर पे आ जाएगा, या फिर हो सकता है घर पे आ जाए उस टाइम कैश ही ना हो। बहुत सारे इशूज़ है। <coughs> आपने इंटरनेट बैंकिंग दे दिया लेकिन कस्टमर की एक्सपेक्टेशन ज़्यादा हो गई है, यार क्या ये इंटरनेट बैंकिंग का दे दिया, यूपीआई नहीं दे सकता क्या, तो यूपीआई का ऑप्शन दे देता, यार ये डेबिट कार्ड क्रेडिट कार्ड का ऑप्शन दे देता, है ना। तो ये सब क्या है, ये कस्टमर की रिक्वायरमेंट है। वो आपको बता रहा है कि भाई तू अगर वेबसाइट बना रहा है ना E-COMMERCE की, तो ये सारी चीज़ें रखनी है तुझे, तभी तू काम कर सकता है हमारे साथ, मतलब मार्केट में आप अपना प्रोडक्ट बेच सकते हो। तो डिज़ाइन करो अच्छे से अपने वेबसाइट को। जब लॉन्च करने से पहले सिर्फ हार्डवेयर नहीं सॉफ्टवेयर पे भी ध्यान देना होगा, कैसे पेमेंट मैकेनिज्म होगा, कैसे हम शिपिंग कर देंगे, कितना टाइम लगेगा, कैसे उसका, आप अमेजन से कोई ऑर्डर करते हो नोटिफिकेशन तक आ जाता है कि भाई तेरा प्रोडक्ट शिफ्ट हो गया, पैक्ड हो गया, आउट ऑफ डिलीवरी हो गया। ये सब क्या है? ये सब किसी एक अच्छे E-COMMERce वेबसाइट का एग्जाम्पल है कि हमें इनसे सीखना है कि हम भी अपने कस्टमर को इस टाइप की सर्विसेज देना चाहते हैं। ठीक है, तो देखो जो मैंने एक्सप्लेन किया वही सारी चीज़ें यहाँ पे लिखी है। नाउ देखते हैं कि क्या-क्या चीज़ें हैं जो हम अगर E-COMMERce वेबसाइट बनाएं या किसी को बोले बनाने के लिए हमारे भी पे, तो हम उसको बोलेंगे कि भाई तू वेबसाइट बना रहा है लेकिन उसमें ये सब चीज़ों का ध्यान रखना, पेमेंट, टाइम कि कितने में हम ऑर्डर डिलीवर कर देंगे, कॉस्ट क्या होगी, इन शिपिंग की कॉस्ट, कितना किराया देना पड़ेगा बंदे को, इंटीग्रेशन की भाई कैसे डेबिट कार्ड क्रेडिट कार्ड उस पर यूज़ हो जाएगा, स्केलेबिलिटी क्या ये सिर्फ इंडिया में ही है या कहाँ के लिए है, कस्टमाइजेशन कि भाई किसी तरीके से हम कस्टमाइज़ करना चाहते हैं कि भाई ये किसी कस्टमर के अकॉर्डिंग कस्टमर की डिमांड्स चेंज होती जा रही है, तो उसके हिसाब से मैं कैसे अपने वेबसाइट को भी कस्टमाइज़ करता रहूँ। चैलेंजेस, कैसे वारंटी देना है, कैसे मार्केट वो रिटर्न आ जाएगा गुड्स, प्लेटफॉर्म कि भाई ईमेल कर दो सपोर्ट टीम को अगर कोई गलती हो जाए तो, या फिर कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो फ़ोन सपोर्ट दो, ये सब होना चाहिए ना। मेरे वेबसाइट पे गए आप, मतलब मेरे आपने या मैंने अपना एक वेबसाइट बनाया, ठीक है, E-commerce वेबसाइट, उस पर कोई कस्टमर हमें मैसेज करना चाहता है, मेल करना चाहता है, तो वहाँ पे जब डिटेल नहीं होगी अवेलेबल तो फिर क्या करेगा वो, उसका तो भरोसा ही उठ जाएगा यार, पता नहीं कहाँ का क्या है, कोई डिटेल नहीं है। हार्डवेयर कि भाई ट्वेंटी फोर इंटू सेवन मतलब ऑर्डर्स जो है वो चौबीसों घंटे में, एक सेकंड यार, ऑर्डर जो है वो कभी भी आप सोते रहोगे फिर भी आपके बिजनेस में ऑर्डर आ जाएगा, हम्म, क्योंकि ये ऑनलाइन रहेगा ना, इंटरनेट की यूज़ यूज़ करने से अपना वो ऑर्डर दे देगा, प्लेस कर देगा। तो सॉफ्टवेयर में अब देखो पॉपुलर मोबाइल ऐप का इन्होंने एग्जांपल भी दे रखा है, जो मैं अभी तक बोलता आया हूँ बार बार। अमेजन है, फ्लिपकार्ट है, मिंत्रा है, जियो मार्ट है, ठीक है। एक बार प्लीज़ इन वीडियोस जो मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ, अगर एक बार में नहीं आता समझ में, आप दो बार देखना और इसको एक प्लेन रीडिंग करना, रटने की कोई ज़रूरत नहीं, आप समझ जाओगे इसको कि क्या है ये। अब आगे चलते हैं, outsourcing versus in house development of a website. अब ये आउटसोर्सिंग और इन हाउस डेवलपमेंट क्या है? देखो भाई, वेबसाइट बनाने के दो तरीके हैं कि या तो मैं सारे सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स को हायर करूं, उनको बोलूं अपने घर पे कि भाई तू आ, मेरे ऑफिस आ, घर पे आ और मेरे हिसाब से डिजाइन कर दे, ठीक है, इसे बोलेंगे इन हाउस डेवलपमेंट। मैं उसको बोलता जा रहा हूँ, वो मेरे लिए करता जा रहा है। एक है आउटसोर्सिंग, नहीं यार ऐसा है, अपने को कोई दिमाग नहीं लगाना इसमें, तू एक्सपर्टीज है, मैं तुझे पैसे दे रहा हूँ, तू बना के दे दे। आउटसोर्स कर दिया अपनी रिक्वायरमेंट आपने किसी और को आउटसोर्स कर दिया, ठीक है, अपनी रिक्वायरमेंट किसी को आपने क्या कर दिया, किसी और को दे दिया करने के लिए, तो आउटसोर्स कर दिया अपना काम। और जब आप अपना काम खुद ही करने बैठ गए तो उसको बोलते हैं इन हाउस डेवलपमेंट। तो वेबसाइट डेवलपमेंट में आउटसोर्सिंग है और इन हाउस डेवलपमेंट है, ठीक है। Website can be maintained by two popular method. Website को दो पॉपुलर मेथड से मेंटेन किया जा सकता है, वही सारा तरीका आउटसोर्सिंग या इन हाउस डेवलपमेंट। अब जैसे मैं एग्जांपल देता हूँ, ये जो INCOME TAX की वेबसाइट है, जीएसटी की वेबसाइट है, इन्फोसिस कंपनी को आउटसोर्स कर रखा है इन्होंने। इन्फोसिस कंपनी मेंटेन करती है ऐसे इनके वेबसाइट को। अब INCOME TAX वालों के पास फुर्सत ही नहीं है, उनको तो भैया टैक्स कलेक्ट करना है, जो टैक्स नहीं देंगे उनको पकड़ना है। जीएसटी के पास, जीएसटी वालों के पास फुर्सत नहीं है, तो उन्होंने आउटसोर्स कर दिया, ठीक है। अब ऐसे ही अगर हम देखें आईआरसीटीसी, मुझे एग्जैक्टली याद नहीं, लेकिन आईआरसीटी जहाँ से हम अपने रेलवे टिकट की बुकिंग करते हैं, आईआरसीटीसी ने शायद खुद ही अपना मैनेज कर रखा है, अपना वेबसाइट वो खुद ही रन करते हैं, तो इन हाउस डेवलपमेंट है।
ठीक है, आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा ये आउटसोर्सिंग और इन हाउस डेवलपमेंट का कॉन्सेप्ट। तो उम्मीद करता हूँ कि ये एक बहुत ही अच्छा टॉपिक था और छोटा सा चैप्टर था, आपको समझ में आ गया होगा। प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में बताना कि भाई तेरा समझाया नहीं आ रहा समझ में, <laughs> तो मैं और इम्प्रूव करूँगा यार अपने आप में, ठीक है ना। No one is perfect, we are here to learn something new on daily basis. Learning बहुत ज़रूरी है। तो आप प्लीज़ मुझे बताना अगर अच्छा पढ़ा रहा हूँ, अच्छा एक्सप्लेन कर रहा हूँ, समझ में आ रहा है तो भी बता देना। वीडियो को लाइक करना, दोस्तों से शेयर करना और चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो कर देना। समझ में आया तो ही करना लाइक वाइक, ठीक है, नहीं आ रहा तो छोड़ दो। चलो, लेकिन मेरी कमी ज़रूर बताओ, तभी तो मैं इम्प्रूवमेंट लाऊंगा। चलो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, इसको भी शुरू करेंगे। लेसन नंबर वन है यूनिट टू। ओके, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।